अगली खमर में बात करते ही इंदोर की जहां नंद बाग कालोनी में रहने वाली ग्यारवी क्लास की छात्रा कालोनी में ही रहने वाले एक लड़के से परिशान हो गई लड़का आये दिन उसे परिशान करने लगा पिता को बात बताने पर समझाने पर चाकू लेकर घर पहुच गया और करीब आदा घंटे तक बाहर खड़े रहा परिशान पिता ने मामले में थाने में शिकायत की रात में पुलिस ने गनभीर धाराओं में केस दर्ज किया और उसे गिरफतार कर लिया बाड़ गंगा पुलिस के मताबिक 16 साल की लड़की की शिकायत पल लेक राजनिवासी यादव पैलस के खलाब 354, 354, 354, 294, 452, 7, 8, 800, 1, की गनभीर धाराओं में केस दर्ज किया है लड़की ने बताये कि लेक राज उसके घर चाकु लेकर पहुचा था और पिता को धमका कर कहा कि बेटी को उठा कर ले जाएगा इसके बाज जान से मानने की धमकी दी और चाकु लेकर घर के बाहर खड़ा रहा इस्टुडेंट के पिता का कहना है कि उनकी बेटी 11 वी क्लास में पढ़ाई करती है लेक राज इलाके में ही रहता है तो इसने बेटी के दोस्ती करने के बहाने नमबल ले लिया वे बेटी को अकेले में मिलने की बात कर रहा था जिसमें बच्ची ने उससे बात करना बंद कर दी इसके बाज से लेक राज बाइक से निकलते हुए कमेंट्स करता है इसकूल जाने के समय पीछा कर वे वहां तक आ जाता इसकूल के बच्चों से गंदे मैसेज भेजता और असलील बाते करता है था जिसे वहमानसिक रूप से काफी परिशान हो गई कालोनी में ही उसने कई लड़कों को छात्रा के बारे में गलत कहा लेकिन बेटी ने हमें नहीं बताये जरकी के पता ने बताये कि उनके दो बच्चे हैं सनीवार रात्वे घर में थे बेटी काम कर रही थी इस दौरान लेकराज चाकू लेकर घर आ गया काफी देर तक बाहर खड़े होकर धमकाने लगा उन्होंने पहले लेकराज की मा को समझाने की बात की थी जिसे लेकर वहनारास था वे बेटी को भी उठा कर ले जाने को कहने लगा उसने कहा कि मार डालूँगा और लास्ट तक का पता भी नहीं लगेगा कड़िवादे घंटे तक घर में बंदी बने रहे उसके जाने के बाद बाहर निकले और इस्तदारों से बात कर मामले की रिपोर्ट लिखाई लेखराज मूल रूप से सोनकच का रहने वाला है उसके परिवार में तीन भाई बहन है यहां कुछ साल पहले ही मा के साथ रहने पहुचा है लेक राज के पता सोनकच में ही रहते हैं यादब पैलस में कुछ साल पहले ही मकान खरीदा है जहां पतनी और बच्चों को छोड़ दिया फुलिस के मताबिक आरोपी को कोर्ट में पेश कर जेल भेजा गया है सर्व सुविधायोग नेशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा में अग कैंसर का सफल प्चार और आपरेशन की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां मिल रहा है आयशमान भारत निरामे योजना का लाब आयशमान जन आरोग योजना के तहट सभी प्रकार के मेडिकलेम की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोप, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोप का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलप्त है नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पतेल के द्वारा उपलप्त करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 96912885600 या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662359974 या फिर संपर्क करें 860028859900 पर